फ्रेंड्स, अभी सी पी ओ का एग्ज़ाम आने वाला है तो मैं आपके साथ कुछ सिलेबस डिस्कस करना चाहता हूँ मैथ का। कुछ ऐसे चैप्टर हैं जिससे सीधे पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं और पाँच क्वेश्चन आते हैं। तो जैसे हुआ, पहला हुआ पाई चार्ट। पाई चार्ट से आप देखेंगे तो, और हम आपको बताएंगे, क्वेश्चन नंबर भी बता देंगे कि क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी सिक्स से एक सौ पचास तक जो क्वेश्चन नंबर होंगे वो पाई चार्ट के होंगे। तो आप पाई चार्ट पढ़ेंगे, आपको पाँच नंबर कवर हो जाएगा आपको। उसके बाद आएगा ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री का वही सीक्वेंस रहता है, फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर से one forty five question number आप देखेंगे अपने एग्जाम पेपर पे तो वो ट्रिग्नोमेट्री के होंगे। और रेखामिति, रेखामिति आप बोलें तो आप बोल सकते हैं इसे एंगल और लाइन और एंगल। लाइन और एंगल से आपके पाँच क्वेश्चन आएंगे जो पाँच नंबर के होंगे। उसके बाद अलजेब्रा होगा, उससे भी पाँच क्वेश्चन आते हैं जो कि पाँच नंबर के होते हैं। क्षेत्रमिति आता है, क्षेत्रमिति के अंदर भी आप देखेंगे पाँच क्वेश्चन आते हैं। इसमें विशेषकर समचतुर्भुज होता है, शंकु होता है, अर्धगोला होता है, बेलन होता है। मेन इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पाँच नंबर के पूछे जाते हैं। इसके बाद आता है बार चार्ट। बार चार्ट से आपको देखने को मिलेगा कि आपको पाँच क्वेश्चन आएंगे और पाँच नंबर के आएंगे। तो फ्रेंड्स, ये छः चैप्टर ऐसे हैं जिससे हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है और पाँच पाँच नंबर से पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपको जो अभी मैंने बताया वो पाँच क्वेश्चन पढ़, पाँच चैप्टर पढ़ना है सबसे पहले, तो आपका तीस नंबर कवर हो जाएगा। फिर इसके बाद आप दूसरे जो आपको स्क्रीन में दिख रहे हैं उस चैप्टर में जाएंगे, जैसे हो गया एस आई सी आई हो गया और टाइम और स्पीड हो गया, प्रॉफिट लॉस हो गया, औसत हो गया, रेशियो हो गया, डिस्काउंट हो गया, पानी टंकी हो गया, टाइम वर्क हो गया, नंबर सिस्टम हो गया और सिंप्लीफिकेशन हो गया। सिंप्लीफिकेशन आप डायरेक्ट देखेंगे फार्मूले से पूछे जाते हैं और बॉडमास रूल से पूछे जाते हैं। अगर आप फ्रेंड्स चाहते हैं कि हम क्वेश्चन भी दिखाएं आपको कि क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अगले मतलब जैसे रीजनिंग हुआ, इंग्लिश हुआ और जी के जी एस हुआ, जनरल अवेयरनेस हुआ, उसके भी आपको ऐसे मेन मेन टॉपिक चाहिए और तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करिएगा। तो आपको सिलेबस तो दे ही देंगे कि जो जो क्वेश्चन मेन चैप्टर से पूछे जाते हैं, और then इसके बाद आपको क्वेश्चन भी प्रोवाइड करा देंगे आप मेन मेन।